नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम हिंदी का मॉडल पेपर लाए और इस हिंदी के मॉडल पेपर में 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने शामिल किया। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न हैं कई बार पूछे गए हैं और बहुत अच्छे प्रश्न हैं और सामान्य स्तर के प्रश्न हैं, ना ज़्यादा हाई लेवल के हैं ना ज़्यादा लो लेवल के हैं। तो इन सारे प्रश्नों को आप अच्छे से देखिए और अपना स्तर देख लीजिए कि आपका हिंदी में क्या स्तर है, कितने प्रश्न आप सही करके दिखा रहे हैं। आप हमें नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा 20 प्रश्नों में आपके कितने सही हुए। उम्मीद करता हूँ 15 प्लस सबके सही होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों ये वीडियो डीएलएड, यूपी टेट, सीटेट और सुपर टेट सब में बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और इसके सारे प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ लें। शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबा लें ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर आपके सामने जो पहला प्रश्न है, तुलसी कृत में कौन सा समास है? आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, कर्मधारय, बहुव्रीहि, तत्पुरुष या फिर द्वंद्व। समास को समझने के लिए पहले हम उसका समास विग्रह करते हैं। तो तुलसी कृत का क्या मतलब है, इसका क्या समास विग्रह होगा? तुलसी द्वारा कृत। जब तुलसी द्वारा कृत हो गया तो यहां पर आपके सामने हो गया तत्पुरुष समास। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित प्रश्न में दिए गए समास का सही विकल्प चुनिए। आपको बताना है चार ऑप्शन में से तत्पुरुष समास कौन सा है, रसोई घर, त्रिभुवन, नवयुवक या फिर सीताराम। तो यहाँ पर हर शब्द का आप अगर समास विग्रह कर लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। रसोई घर मतलब रसोई के लिए घर, तो यहाँ पर क्या मतलब है कि यहाँ पर जो रसोई के लिए घर है इसका मतलब यही आपका तत्पुरुष समास है। तो रसोई घर में हो गया तत्पुरुष समास। अगला प्रश्न देखते हैं, यथार्थ में कौन सी संधि है? यथार्थ में कौन सी संधि है? तो यथार्थ का अगर आप संधि विच्छेद कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सी संधि है। तो यहाँ पर जब इसका संधि विच्छेद करेंगे तो निकल के सामने आएगा कि ये दीर्घ संधि है। अगला प्रश्न है, महोदय में कौन सी संधि है? दीर्घ, यड़, गुण या फिर वृद्धि। तो महोदय का अगर आप संधि विच्छेद करेंगे तो आएगा महा प्लस उदय। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो महा प्लस उदय, हा में आ रहा है बड़ा आ और उदय में स्टार्टिंग में आ रहा है उ, तो बड़ा आ और उ मिलके हो गया ओ, तो ये हो गया आपका महोदय। तो यहाँ पर महोदय में कौन सी संधि है? महोदय में गुण संधि है। जब ए या ओ आता है तो वहां पर गुण संधि होती है। आगे देखते हैं, शब्द के चार विलोम दिए गए, सही शब्द का चयन कीजिए।
हर्ष का विलोम आपको बताना है, खेद, वेदना, दुख या फिर विषाद। तो इसका क्या सही उत्तर होगा? हर्ष का विलोम शब्द बताना है, तो हर्ष का विलोम शब्द होगा विषाद। अगला प्रश्न है, शब्द के चार विलोम दिए गए, सही विलोम शब्द का चयन कीजिए। शाश्वत का आपको विलोम शब्द बताना है, मृत्यु, मर्त, नश्वर या फिर क्षणिक। तो यहाँ पर इसका क्या सही उत्तर होगा? शाश्वत का विलोम शब्द होगा नश्वर। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कहावत का सही अर्थ बताइए। चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मढ़े जाते। तो इसका क्या अर्थ होगा? कंजूसी करना, सीमित साधनों से काम चलाना, छोटे होकर बड़ा काम करना या सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते। तो चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मढ़े जाते, इसका मतलब है कि सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। बारात, वर्षा, हाथी, आंसू। तो यहाँ पर आपको तत्सम शब्द बताना है। तत्सम शब्द मतलब जो शुद्ध संस्कृत का शब्द होता है वो यहाँ पर कौन सा है वो आपको बताना है। तो वो शब्द है वर्षा। ठीक है, ये है आपका तत्सम शब्द। बाकी के जितने भी शब्द हैं ये आपके तद्भव शब्द हैं। अगला देखते हैं, निम्नांकित प्रश्नों में दी गई रचना के रचनाकार के सही विकल्प का चयन कीजिए। चिंतामणि की रचना किसने की है ये आपको यहाँ पर बताना है। ऑप्शन है आपके पास विवेकी राय, बालकृष्ण भट्ट, रामचंद्र शुक्ल या राहुल सांकृत्यायन। तो जो चिंतामणि लिखी है वो आपके श्री रामचंद्र शुक्ल ने लिखी है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित प्रश्नों में दी गई रचना के रचनाकार के सही विकल्प का चयन कीजिए। उर्वशी की रचना किसने की है? रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, निराला या अज्ञेय। तो उर्वशी की रचना ये दो लिखे गए हैं, एक है काव्य पाठ और एक है चंपू। तो यहाँ पर जो उर्वशी है उसके रचनाकार जयशंकर प्रसाद भी हैं और उसके रचनाकार रामधारी सिंह दिनकर। तो ये दो तरीके की रचनाएं हैं, एक है चंपू और एक है काव्य। तो यहाँ पर जो उर्वशी, जो आपके सामने ये चार ऑप्शन दे रहे हैं, इसमें आपका जो सही उत्तर है वो है राम रामधारी सिंह दिनकर। या तो आपको राम रामधारी सिंह दिनकर मिलेगा या तो आपको जयशंकर प्रसाद मिलेगा, दोनों में से एक ही मिलेंगे, तो जो मिल जाए वो आपका सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, पंचानन में समास है। पंचानन में समास है, पंच आनन, ठीक है। तो यहां पर कौन सा समान समास होगा? अव्ययी भाव, द्वंद्व, बहुव्रीहि या फिर तत्पुरुष। तो यहां पर आपको बताना है। तो पंचानन मतलब पांच मुखों वाला, अर्थात ब्रह्मा जी। यहाँ पर देखिए तीसरा शब्द निकलकर, तीसरा अर्थ निकलकर सामने आ रहा है, तो यहाँ पर होगा बहुव्रीहि समास। पुरुषोत्तम में कौन सा समास है? पुरुषोत्तम का अगर हम समास विग्रह करेंगे तो पुरुषों में है जो उत्तम, तो पुरुषों में जो उत्तम होता है, यहाँ पर कौन सा समास है पुरुषोत्तम में बताना, तो वो है आपका तत्पुरुष समास। पुरुषों में है जो उत्तम अर्थात तत्पुरुष समास। अगला प्रश्न है, निम्नांकित प्रश्न में दिए गए समास का सही विकल्प चुनिए। द्विगु समास का नवरत्न, लेन देन, नीलकंठ या फिर यथाशक्ति। तो ये आपको बता दें, द्विगु समास में हमेशा प्रथम पद संख्यावाची होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं संख्यावाची कौन सा है, नवरत्न। अगला प्रश्न है, निम्नांकित प्रश्न में दिए गए समास का सही विकल्प चुनिए। कर्मधारय समास कौन सा है इनमें से? कामचोर, स्वर्णाक्षर, पंचवटी या फिर रोग से पीड़ित। कर्मधारय समास में आपको मालूम है कि किसी से तुलना की जाती है के समान या फिर है जो। अगर इसका समास विग्रह करने पर के समान आए या फिर है जो आए तो वो क्या होता है, वो कर्मधारय समास होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कामचोर, स्वर्णाक्षर, पंचवटी, रोग पीड़ित। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्वर्णाक्षर है, मतलब स्वर्ण के समान अक्षर, तो ये क्या है, कर्मधारय समास है स्वर्णाक्षर में। अगला है, मतैक्य में कौन सी संधि है? तो संधि विच्छेद कर लीजिए सबसे पहले तो आपको पता चल जाएगा। तो मत प्लस ऐक्य, ठीक है, तो मत प्लस ऐक्य हो जाएगा आपका मतैक्य। तो यहाँ पर आपके सामने कौन सी संधि हो गई, वृद्धि संधि हो गई। शब्द के चार विलोम दिए गए, सही विलोम शब्द का चयन कीजिए। ध्वंस का विलोम शब्द आपको बताना है। तो ध्वंस का मतलब होता है विनाश कर देना, तो विनाश कर देना तो उसका अपोजिट क्या होगा, ध्वंस का विलोम क्या होगा, निर्माण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कहावत का सही अर्थ बताइए। तन पर नहीं लत्ता, पान खाए अलबत्ता, इसका अर्थ क्या है? आमदनी कम होने पर भी शौक करना, मांग मांग कर ऐश करना, शौकीन मिजाज का होना या फिर झूठा दिखावा करना। तो इस कहावत का सही अर्थ क्या होगा ये आप बताइए। तन पर नहीं लगता पान खाए अलबत्ता, मतलब पहनने को कपड़े नहीं है लेकिन पान बहुत अच्छा खा रहे, इसका क्या मतलब है, झूठा दिखावा करना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कहावत का सही अर्थ बताइए। हथेली पर सरसों नहीं जमती। ऑप्शन है असंभव कार्य की आशा करना, हर काम अपने समय से पूरा होता है, शीघ्रता से काम निपट, किसी भी तरह से अपना काम बनाना। तो यहाँ पर इसका क्या अर्थ होगा, हथेली पर सरसों नहीं जमती मतलब हर काम जो है वो अपने समय से पूरा होता है, ऐसा नहीं कि आप अपनी हथेली पे सरसों जमा लें, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध वाक्य है? सभी ने उस मैच को देखा, सबों ने उस मैच को देखा, सबने उस मैच को देखा, सभी यह मैच देखें। तो यहाँ पर कौन सा शुद्ध वाक्य है? आपके सामने चार ऑप्शन है, सभी ने उस मैच को देखा, ऑप्शन नंबर ए। आज का जो लास्ट प्रश्न है इस मॉडल पेपर का, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? देखो शत्रु दौड़ रहा है, मैंने आम खाया, लड़ाई में जीत हुई, वह जीत गया। तो यहाँ पर अशुद्ध वाक्य ढूंढना है। तो अशुद्ध वाक्य आप देख सकते हो, वह जीत गया तो शुद्ध है, लड़ाई में जीत हुई सही है, मैंने आम खाया ये भी सही है, लेकिन जो आपका देखो शत्रु दौड़ रहा है ये वाक्य अशुद्ध है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको 20 प्रश्न आपके अच्छे से समझ में आ गए होंगे और इनसे संबंधित अगर कोई भी समस्या फंस रही है तो आप हमें नीचे कमेंट में बता सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज के विशेष प्रश्न की तरफ। यहाँ पर जो विशेष प्रश्न आपके सामने है, आदिकाल की रचना है, चंद बरदाई, मीराबाई, सेनापति या फिर हरिऔध। यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चारों में से कौन सी रचना आदिकाल की है? सही उत्तर हमें नीचे कमेंट में बताएं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही मॉडल पेपर और डीएलएड का full course, UP TET, super TET का फुल कोर्स पढ़ने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और घंटे का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।